Hello friends, I am Hardik Sheta from Saraswat International Academy Vapi. आज हम standard 11 subject physics chapter 2 units and measurements को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। तो, अ, लास्ट सेशन में हमने देखा कि, अ, एसआई यूनिट सिस्टम क्या है, एसआई यूनिट सिस्टम में कौन-कौन सी बेस क्वांटिटीज़ है, कौन-कौन सी सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज़ है और उनके यूनिट्स। और थोड़ा सा हमने देखा था कि, अ, यूनिट्स हम कैसे क्वांटिटी की हेल्प से बना सकते हैं, ठीक है। फॉर्मूला याद रख के यूनिट कैसे बना सकते हैं वो भी हमने देख लिया था, ठीक है। अभी हम स्टार्ट करते हैं measurement of length, measurement of length, okay. तो आज हमें सिर्फ लेंथ का मेजरमेंट ही देखना है, फिर चाहे वो स्मॉल स्केल पे हो या लार्जर स्केल पे, ठीक है। तो हम लेंथ को कैसे मेज़र करते हैं, एक नज़र करते हैं। मीटर स्केल देखो यहाँ पे क्या है, मीटर स्केल, तो उसकी रेंज क्या हो सकती है। तो आप मीटर स्केल होती है उसमें आप मिनिमम कितना मेज़र कर सकते हो, यहाँ पे देखते हैं कि ये मीटर स्केल है, उसके दो पॉइंट के बीच में जो डिस्टेंस होता है वो हम बोलते हैं 1 सेंटीमीटर का है। सपोज यहाँ पे 3 लिखा है, यहाँ पे 4 लिखा है, तो ये 3 से 4 तक का जो डिस्टेंस है वो 1 सेंटीमीटर का है। बट 1 सेंटीमीटर के बीच में भी ऐसे 10 मार्क्स आपको दिखेंगे, ठीक है ना। तो मतलब 1 सेंटीमीटर यहाँ पे डिवाइड हुआ है 10 से, तो आप 0.1 सेंटीमीटर तक मेज़र कर सकते हो मिनिमम डिस्टेंस। तो मीटर स्केल है उसकी रेंज होगी ten to power minus three metre, मतलब 0.1 सेंटीमीटर से स्टार्ट करके ten to power two metre, hundred metre तक की मीटर स्केल हो सकती है, ठीक है। फिर आएगा वर्नियर कैलिपर्स, अगर उससे भी छोटा रीडिंग लेना है तो वर्नियर कैलिपर से वो ten to power minus four metre तक प्रिसाइज रीडिंग दे सकता है, ठीक है। उसके बाद हमने, अ, यूज़ किया माइक्रोमीटर स्क्रू गेज और एक स्फेरोमीटर है, ये दोनों की रेंज क्या है, ten to power minus five metre तक हम रीडिंग इससे ले सकते हैं। अब ये vernier calipers, micrometer screw gauge और एक है स्फेरोमीटर, ओके। ये तीनों को हम, आ, फिजिक्स लैब में अच्छे से पढ़ने वाले हैं, ठीक है। फिजिक्स लैब में आप एक्सपेरिमेंट करके ये सब, आ, सीखोगे कि इसमें रीडिंग कैसे लेते हैं। तो यहाँ पे हम देखते हैं, ये है वर्नियर कैलिपर, <clears throat> ओके। मेजरमेंट कैसे लेना है वो हम फिजिक्स लैब में सीखने वाले हैं। यहाँ पे देख लो कि ये है क्या। तो वर्नियर कैलिपर्स आपको एग्जैक्ट ऐसा दिखेगा। यहाँ पे देखो जो मूव हो रहा है ना, उसमें नीचे देखो 0 टू 9 नंबर है, ये है वर्नियर स्केल।
और जो फिक्स है, जो फिक्स पार्ट है वो क्या है, मेन स्केल, ज़ीरो से लेके टेन तक आपको दिख रहा है वो मेन स्केल है, ठीक है। फिर यहाँ पे जो गैप दिख रहा है आपको नीचे, ठीक है ना, वहाँ पे आप कोई ऑब्जेक्ट रखोगे जिसकी लेंथ आपको मेज़र करनी है। फिर यहाँ पे एक ऊपर स्क्रू है, ठीक है, यहाँ पे एक ऊपर एक छोटा सा देखो स्क्रू दिख रहा है आपको नंबर फोर के ऊपर, वहाँ से हम ये टाइट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद हम रीडिंग लेंगे। अब रीडिंग कैसे लेते हैं वो आप फिजिक्स लैब में सीखोगे, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास माइक्रोमीटर स्क्रू गेज भी है, तो माइक्रोमीटर स्क्रू गेज में ये देखो सर्कुलर डायल है, उसको आप राउंड राउंड घुमाओगे तो यहाँ पे एक रोड है ग्रीन कलर का जो आपको दिख रहा है वो थोड़ा दूर जाएगा, देखो जा रहा है। जो गैप बना उसमें आप ऑब्जेक्ट रखोगे और फिर ये टाइट करके आप रीडिंग लोगे, ठीक है। अब रीडिंग कैसे लेना है वो आपको सीखना है फिजिक्स लैब में। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। स्फेरोमीटर से ज़्यादा अगर हमें देखो, ये स्फेरोमीटर की भी तो एक लिमिट है, ten to power minus five metre तक हमें मेज़र करके दे सकता है। उससे छोटी चीज़ मेज़र करनी है तो फिर तो फिर हमने बनाया सिंपल माइक्रोस्कोप, उसके बाद बनाया कॉम्प्लेक्स माइक्रोस्कोप। ओके, तो ये दोनों लाइट वेव यूज़ करते हैं। ओके, और उसकी वेवलेंथ है उसके हिसाब से आप मेज़र कर सकते हो। अब लाइट की वेवलेंथ है वो भी आपको मिलेगी four thousand angstrom to seven thousand angstrom. और एंगस्ट्रॉम क्या है तो one angstrom equal to ten to power minus ten metre, ठीक है ना। मतलब ये approximate ten to power minus six angstrom, sorry ten to power minus six metre या उससे थोड़ी छोटी वैल्यू आपको दिखा सकता है। उससे ज़्यादा अगर छोटी वैल्यू है तो आपको रीडिंग लेने में यहाँ पे दिक्कत होगी। तो फिर हमने यूज़ करना स्टार्ट किया इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है वो ज़्यादा प्रिसाइज रीडिंग देगा। उसके बाद हमने यूज़ किया एटॉमिक फोर्स माइक्रोस्कोप, उसके बाद स्कैनिंग टनलिंग माइक्रोस्कोप, ठीक है ना। तो ये माइक्रो रीडिंग्स के लिए इतने इंस्ट्रूमेंट्स हैं हमारे पास। ओके, अब देखते हैं measurements of large distance. Measurement of large distance, very large distance है, अब उसको मेज़र कैसे करते हैं। तो यहाँ पे देखो, large distance is such as the distance of a planet और a star from the earth can not be measured directly with a metre scale. An important method in such cases is the parallax method. अब ये पैरेलैक्स मेथड क्या है, तो अगर आपको सिंपल एग्जांपल से समझना है तो यहाँ पे ध्यान दीजिए। अगर आपको सिंपल एग्जांपल से समझना है तो सपोज़ ये रोड है, ठीक है, और ये आपकी बस है, ठीक है, और बस है वो आगे की ओर कोई वी वेलोसिटी से मूव हो रही है। ओके, आप विंडो सीट पे हो, आप विंडो सीट पे हो और आगे जा रहे हो। ओके, और ये सब आपने शायद कभी ना कभी तो ऑब्जर्व किया ही होगा। तो आप सपोज़ यहाँ पे कोई एक ट्री है, समझना, रास्ते से एकदम नज़दीक कोई एक ट्री है, अब उसको ऑब्जर्व करो तो ट्री है वो आपको अपने ऑपोजिट साइड, ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव होता हुआ नज़र आएगा विथ सेम वेलोसिटी। ओके, जितनी आपकी स्पीड की बस थी उतनी स्पीड से आपको लगेगा ट्री है वो ऑपोजिट साइड जा रहा है। हालांकि जो ये पेड़ था वो उसी पॉइंट पे फिक्स था, आप मूव हो रहे तो मूव हो रहे थे तो आपको लगा कि ट्री है वो ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है। क्लियर? फिर आपने ऑब्जर्व किया थोड़ा दूर का एक ट्री, ओके, अब ये ऑब्जर्व किया तब क्या आपको लगा, तो यहाँ पे जो फर्स्ट ट्री था वो ज़्यादा स्पीड से पीछे की ओर जा रहा था, बट ये सेकंड जो था वो कम स्पीड से जा रहा है पीछे की ओर। ओके, ये स्पीड कम हो गई, रिलेटिव स्पीड यहाँ पे क्यों कम हुई? तो ये एक पैरेलैक्स है, मतलब आपकी आंखों को मिलने वाला धोखा। सपोज मैं सन को ऑब्जर्व करूं, कहीं दूर है, यहाँ पे मैं स्क्रीन से बाहर तो नहीं ड्रॉ कर सकता तो यहाँ पे ले लेता हूँ, ठीक है। अब उसको ऑब्जर्व करूँ तो, तो आपको लगेगा कि आपके साथ साथ सन है वो आगे बढ़ रहा है, ठीक है, मतलब आपके जो पोजीशन है उसके रिस्पेक्ट में सन है वो रेस्ट में आ गया, ठीक है। अब ऐसा क्यों? तीन ऑब्जेक्ट है, एक की स्पीड आपको बहुत ही ज़्यादा लग रही है और पीछे की ओर जा रहा है, दूसरे की स्पीड आपको कम लग रही है और वो भी पीछे की ओर जा रहा है, और थर्ड ऑब्जेक्ट है वो आपके साथ साथ आगे बढ़ रहा है। अब ऐसा क्यों? तो अब ये समझते हैं कि सपोज़ आपकी बस की पोजीशन एक यहाँ पे है और कुछ टाइम बाद आपकी बस थोड़ी आगे बढ़ी, सपोज़ इधर कहीं पे, ठीक है।
और आप उसी पोजीशन पे बैठे हुए हो। अब आप क्या देखते हो? ये ट्री को देखते हो तब कंटिन्यू यहाँ पे देखते रहते हो, और यहाँ पे जब आओगे तब आपको इस तरफ देखना पड़ेगा। ओके, सेकेंड ट्री के लिए देखते हैं। आप यहाँ से इस तरफ देख रहे थे और जब आप आगे बढ़ गए तब आपको इधर देखना पड़ा। ओके, सन के लिए तो बहुत ही दूर है तो कुछ इस तरह देखना पड़ा आपको, और पहले आप देख रहे थे ऐसे। ठीक है, अब यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करो, यहाँ पे जो एंगल बन रहा है, यहाँ पे ये एंगल थीटा, यहाँ पे एंगल बन रहा है थीटा, और यहाँ पे एंगल बन रहा है थीटा। यहाँ पे थीटा बहुत ही बड़ा है एंगल, यहाँ पे एंगल छोटा है। सपोज मैं नाम दे दूँ theta one, theta two, theta three, तो थीटा वन एंगल बड़ा है, थीटा टू छोटा बन रहा है, और थीटा थ्री उससे भी छोटा बन रहा है। मतलब जैसे जैसे आपसे ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस बढ़ेगा वैसे वैसे जो एंगल है वो कम हो रहा है। ठीक है, अब होता क्या है कि आप बस की ये जो फर्स्ट पोजीशन है वहाँ से स्टार्ट करके सेकंड पोजीशन पे आए, तब ये पेड़ को दिखा देखने के लिए आपको इतने एंगल पे अपनी नज़र घुमानी पड़ी, अपनी आँखों को इतने एंगल पे घुमाना पड़ा। और इतना पेड़ नज़दीक है तो कभी-कभी आँखों को इतना ज़्यादा घुमाना पॉसिबल नहीं होता, तो आपको अपनी मुंडी भी घुमानी पड़, पड़ सकती है। ठीक है, सेम वैसे ये ट्री को देखने के लिए आपको सिर्फ इतना ही एंगल पे अपनी नज़र घुमानी पड़ी। सन के पास पहुंचते पहुंचते एंगल है वो ऑलमोस्ट ज़ीरो हो जाता है। यहाँ पे हम ज़ीरो एंगल नहीं दिखा सकते, ज़ीरो के आसपास का भी नहीं दिखा सकते, क्योंकि इनफाइनाइट डिस्टेंस पे सन यहाँ पे स्क्रीन पे लेना मुश्किल है। ठीक है, बट सन तक जाते जाते ये एंगल ऑलमोस्ट ज़ीरो हो जाएगा। मतलब आपको सन को देखने के लिए अपनी नज़र नहीं घुमानी पड़ती, और नज़र नहीं घुमानी पड़ती तो आपको लगता है कि सन है वो मेरे साथ साथ आगे बढ़ रहा है। जितनी ज़्यादा नज़र घुमानी पड़ती है उतनी ज़्यादा आपको रिलेटिव स्पीड नज़र आती है। इसीलिए ये जो फर्स्ट ट्री था वो ज़्यादा स्पीड से पीछे की ओर जा रहा था, ये ट्री कम स्पीड से जा रहा था, और ये सन है वो आपको अपने साथ साथ नज़र आ रहा था। क्लियर है इतना? तो ये हो गया पैरेलैक्स। मतलब आपको, अ, जो एक्चुअल में पोजीशन दिखाई देनी चाहिए उसके अलावा कोई और पोजीशन दिखाई देती है। अब उसका ही एक दूसरा एग्जांपल ले लेते हैं। देखो वो टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है।
ओके, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। When you hold a pencil in front of you against some specific point on the background, suppose a wall, and look at the pencil first through your left eye A, left eye को नाम देना, दे देना है A, okay, closing the right eye, right eye को क्लोज करके, ठीक है, अगर आप नहीं क्लो-, क्लोज कर सकते तो एक हाथ रख दो, ठीक है, and then look at the pencil through your right eye B, closing the left eye, okay, you will notice that the position of the pencil seems to change with respect to the point on the wall. This is called parallax. अब ये जो मैं बोल तो गया, आपको शायद समझ में नहीं आया होगा, यहाँ पे हम क्लियर करते हैं, ठीक है। सपोज ये आपकी दो आंखें हैं, क्लियर, यहाँ पे मैंने रखी थी पेंसिल और ये पीछे है वॉल। वॉल के ऊपर सपोज आपके घर पे कुछ भी, अम, कोई ऑब्जेक्ट है, सपोज ये स्विच बोर्ड है। अब मैं एक आई को बंद कर दूँ, सपोज मैंने राइट I को बंद कर दिया और लेफ्ट आई से मैं देख रहा हूँ, तो मुझे देखना कहाँ पे है, ये स्विच बोर्ड पे है। स्विच बोर्ड पे ही आपको फोकस करना है, बट साइड में आपको ऑब्जर्व करना है कि पेंसिल की पोजीशन क्या है, ओके। उसके बाद आपने क्या किया, सेकेंड टाइम आपने क्या किया, ये जो लेफ्ट आई थी उसको क्लोज कर दिया और राइट I से आ-, आप उसी बोर्ड को देख रहे हो और पेंसिल है उसको सिर्फ ऑब्जर्व करना है। तो आप ये आँख है, एक आँख बंद एक आँख चालू ऐसे करते रहोगे तो आपको पेंसिल की पोजीशन है वो कंटिन्यूसली चेंजिंग नज़र आएगी। एक बार पेंसिल इधर दिखेगी, एक बार पेंसिल इधर दिखेगी। आप खुद ट्राई कर सकते हो। क्या करना है, एक पेंसिल रखनी है आपके हाथ में सामने की ओर, ओके, पीछे दीवार होनी चाहिए, ओके, और आप अपनी एक लेफ्ट आई से देख रहे हो, जब लेफ्ट आई से देख रहे हो तब राइट I को क्लोज करना है, ठीक है। लेफ्ट आई से देखो, उसके बाद फिर से राइट I से देखो, फिर लेफ्ट आई, फिर राइट I. आपको हर बार पेंसिल की पोजीशन है वो चेंज होती हुई नज़र आएगी। देखना किधर है, वॉल पे, बट ऑब्जर्व किसको करना है, पेंसिल को। क्लियर। तो ये मेथड को बोला जाता है पैरेलैक्स मेथड। अब इतनी सिंपल सी बात है, बट उसका हम यूज़ कहाँ पे कर रहे हो, देखो कि हम ये जो सिंपल सी बात है पैरेलैक्स, उसका यूज़ करते हैं डिस्टेंस मेज़र करने के लिए, वो भी कहाँ तक का, तो एक प्लेनेट से दूसरे प्लेनेट तक का, ठीक है।
ओके, तो distance between the two points of observation is called the basis. मतलब आप दो आंख से देख रहे थे ना, तो दो आंख के बीच में जो डिस्टेंस है उसको क्या बोला जाएगा? Base. Okay, in this example the basis is the distance between the eyes. Okay, तो आपको यहाँ पे बेसिस की डेफिनेशन भी याद रखनी है। The distance between the two points of observation is called the basis. Okay, अब आगे बढ़ते हैं। To measure the distance capital D of a far away planet S by the parallax method, we observe it from two different positions A and capital B, okay, on the earth, okay, separated by distance AB equal to small b at the same time as shown in figure. अब यहाँ पे मैं फिगर ड्रॉ कर लेता हूँ। सपोज ये है हमारा प्लेनेट अर्थ, ओके, तो मैं दो पॉइंट ले रहा हूँ यहाँ पे डायामेट्रिकली एंडिंग पॉइंट पे, ओके, तो यहाँ पे एक ऑब्जर्वर रहेगा ए और यहाँ पे एक ऑब्जर्वर रहेगा बी। जैसे हम पेंसिल को देख रहे थे ना, तब हमारे पास दो आँख थी, ठीक है ना, और लेफ्ट आई को मैंने नाम दिया था ए और राइट I को मैंने नाम दिया था बी। अब जब हम प्लेनेट के बीच में डिस्टेंस मेज़र कर रहे हैं तब हम दोनों आई को, लेफ्ट आई और राइट I को इतना दूर तो नहीं कर सकते, तो हम क्या करेंगे, हम सपोज यहाँ पे दो साइंटिस्ट है हमारे पास, एक साइंटिस्ट है वो यहाँ पे रहेंगे, एक साइंटिस्ट यहाँ पे रहेंगे, ठीक है। तो ये एक आँख हो गई हमारे लिए और एक दूसरी आँख ये हो गई, ओके। और एक साथ हमें क्या करना है, किसी एक प्लेनेट को जिस जहाँ तक का हमें डिस्टेंस मेज़र करना है वो प्लेनेट, सपोज यहाँ पे प्लेनेट एस, प्लेनेट का नाम एस है, ठीक है, वहाँ तक का हमें डिस्टेंस मेज़र करना है तो एक ही टाइम पे सपोज मैंने ए से ऑब्जर्व करना स्टार्ट किया प्लेनेट एस को, ओके, और सेकेंड टाइम मैंने बी से ऑब्जर्व करना स्टार्ट किया प्लेनेट एस को। क्लियर? एक ही साथ मुझे ऑब्जर्व करना है और टेलीस्कोप ने हॉरिजॉन्टल लाइन के साथ क्या एंगल बनाया वो नोट करना है। उससे क्या होगा कि ये दो एंगल हमें पता चल जाएंगे। अब ये दोनों एंगल पता चल गए, ठीक है ना, अगर ये दोनों एंगल हमें पता चल गए तो फिर जो थर्ड एंगल है वो हमें मिल सकता है। कैसे? तो ट्रायंगल है उसके तीनों एंगल का एडिशन होता है 180, तो ये एंगल थीटा मुझे शायद पता चल गया। ये ए बी डिस्टेंस था वो क्या था, बी, और हमें मेज़र करना है ये distance capital D, distance between earth and planet. Okay, तो ये है अर्थ, यहाँ तक क्लियर है? ओके, फिर से मैं रिपीट करता हूँ। To measure the distance capital D of a far away planet S by the parallax method, we observe it from two different positions A and B on the Earth, separated by distance AB equal to small b at the same time as shown in figure. अब आगे बढ़ते हैं। We measure the angle between the two directions along which the planet is viewed at these two points. Okay, तो हम क्या करते हैं, we measure the angle between the two direction. कौन सी दो डायरेक्शन? एक ये वाली और एक ये वाली। ये दो डायरेक्शन के बीच में हमने यहाँ पे एंगल जो थीटा डिनोट किया है वो हम मेजर करेंगे, ठीक है। अब उसके बाद क्या करते हैं, उसके बाद the angle A S B in figure represented by symbol theta is called parallax angle और पैरेलैक्टिक एंगल। तो ये जो थीटा हमने यहाँ पे डिनोट किया है वो क्या है, पैरेलैक्स एंगल। अब आगे बढ़ते हैं। As the planet is very far, अब प्लेनेट इज वेरी फार उसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे जो हमारा डायामीटर है B is less than less than क्या हो गया, कैपिटल डी, मतलब अर्थ का डायामीटर है उससे ज़्यादा डिस्टेंस पे क्या है, प्लेनेट। प्लेनेट है वो बहुत ही ज़्यादा डिस्टेंस पे, मतलब ज़्यादा दूर है। तो B by D is less than less than one लिख सकता हूँ मैं, डी को यहाँ पे नीचे लेके आऊँ, इसीलिए लिखा है। देखो, as the planet is very far away, B by D is less than less than 1 and therefore theta is very small, and therefore theta is very small. <coughs> Then we approximately take AB as an arc of length B of a circle with center at S and the distance capital D as the radius. तो मतलब क्या हुआ, यहाँ पे AB जो आपको दिख रहा है वो आर्क बन जाएगी, यहाँ पे S जो प्लेनेट है वो सेंटर बनेगा और ये जो D है वो क्या बन जाएगा, रेडियस। अब ऐसा क्यों हो रहा है देखो, तो जितना डिस्टेंस बढ़ेगा उतनी ही आर्क है वो हमें लगेगी स्ट्रेट लाइन में। सपोज मैं ये सेंटर लेके ऐसे आर्क लगाऊँ तो ये आर्क आपको शायद सर्कुलर नज़र आएगी, बट अगर मैं वेरी स्मॉल एंगल के लिए लूँ तो ये एंगल मैंने ले लिया स्मॉल, तो यहाँ से यहाँ तक जो आर्क है ना वो आपको अभी स्ट्रेट लाइन नज़र आएगी। देखो है, अब ये स्ट्रेट लाइन है। तो सेम वे यहाँ पे ए बी थी वो स्ट्रेट लाइन थी, बट ये एस डिस्टेंस उतना ज़्यादा दूर है कि ये जो स्ट्रेट लाइन है वो उसके लिए क्या बन जाएगी, आर्क। क्लियर है यहाँ तक? अब आगे बढ़ते हैं। अब एक सिंपल सा फॉर्मूला देख लेते हैं।
पहले भी हम ये फॉर्मूला पढ़ चुके हैं फ्रॉम फिगर। ओके, फिगर की हेल्प से ही हम ले रहे हैं ये। एंगल इक्वल टू हमें पता है कौन सा फॉर्मूला है, आर्क अपॉन रेडियस। अब आर्क कितनी है, ए बी, एंगल है थीटा, तो theta equal to A B arc upon radius कितनी रहेगी, तो अर्थ का कोई एक पॉइंट वहाँ से प्लेनेट तक का डिस्टेंस, मतलब ए से लेके एस तक। तो theta equal to arc A B मतलब क्या, अर्थ का डायमीटर बी, और ए एस मतलब क्या, distance between two planet. Okay, मतलब हमें यहाँ पे क्या फाइंड करना था, डी, तो डी इक्वल टू मिलेगा B upon theta. Okay, D equal to मिल गया बी अपॉन थीटा। ओके, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। अगर याद नहीं रखना है तो फिर आपको ये फॉर्मूला याद रखना पड़ेगा, angle equal to arc upon radius. और आप कभी भी ये फॉर्मूला की हेल्प से, angle equal to arc upon radius की हेल्प से D equal to B by theta derive कर सकते हो। क्लियर? तो ऐसे हम एक प्लेनेट का डिस्टेंस अर्थ से मेज़र कर सकते हैं। कोई भी प्लेनेट है, कोई भी स्टार है, ठीक है ना, तो डिस्टेंस हम पैरेलैक्स मेथड की हेल्प से मेज़र कर सकते हैं। अब हमने ये डिस्टेंस मेज़र कर लिया, ठीक है ना। अब जो नेक्स्ट पार्ट है मैं उसमें ये डिस्टेंस को यूज़ करूँगा। कैसे, देखो अब मुझे मेज़र करना है size. Okay, measurement of size of planet. अब प्लेनेट की साइज मेज़र करने के लिए मैं क्या करूं, तो ये अर्थ है हमारी, ठीक है, अर्थ के दो एंडिंग पॉइंट है, सॉरी यहाँ पे तो एंडिंग पॉइंट की ज़रूरत भी नहीं है, अर्थ के ऊपर किसी एक पॉइंट से ही ऑब्जर्व करना है अभी। और सपोज़ यहाँ पे कोई प्लेनेट है ऐसे कुछ, तो मुझे क्या करना है, यहाँ से स्टार्ट करके अर्थ का जो डायमेट्रिकली एंडिंग पॉइंट है उसको ऑब्जर्व करना है। ओके ओके, तो ये अर्थ का डायामीटर जो है वो मुझे फाइंड करना है, उसको मैं नाम दे देता हूँ स्मॉल डी, डायामीटर है तो स्मॉल डी। ओके, ये कैपिटल डी डिस्टेंस हमारे पास था और ये एंगल हम नोट कर सकते हैं। फर्स्ट टाइम मैंने टेलीस्कोप ये डायरेक्शन में रखा था, सेकंड टाइम ये डायरेक्शन में रखा था, अब दोनों डायरेक्शन के बीच में मैं एंगल मेज़र कर सकता हूँ। क्लियर? और ये है अर्थ, ओके, तो सेम फॉर्मूला यहाँ पे यूज करना है। देखो कौन सा formula, angle equal to arc upon radius. Angle क्या है, थीटा, तो थीटा इक्वल टू आर्क क्या रहेगी अभी, डी, और रेडियस कैपिटल डी। हमें क्या फाइंड करना था, स्मॉल डी, तो थीटा इंटू कैपिटल डी कर सकते हैं। ओके, ये फॉर्मूला भी याद रखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपको ये फॉर्मूला याद होगा तो आप कभी भी डिराइव कर सकते हो। बट ये दो जो हमारे पास फॉर्मूला है, एक capital D equal to B by theta और यहाँ पे दूसरा फॉर्मूला मिला हमें small D equal to theta into capital D. अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, थीटा एंगल नहीं रखते, आप कंफ्यूज हो जाओगे, हम रखते हैं अल्फा। ठीक है, तो यहाँ पे भी आएगा अल्फा। ओके, अब समझो यहाँ पे जो एंगल है वो ऑलवेज कौन से यूनिट में होना चाहिए, रेडियन में। याद रखना एंगल है वो हम डिग्री में भी मेज़र करते हैं और रेडियन में भी मेज़र करते हैं। बट डिग्री में आप कब यूज़ करोगे, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के साथ, मतलब sine, cos, tan, cosec, sec, cot, ये सब फंक्शंस के लिए। ओके, और नॉर्मल एडिशन सब्ट्रैक्शन के लिए यूज़ कर सकते हो। बट जब एरिथमेटिक ऑपरेशन है like, uh, multiplication, division, okay, other unit के साथ, जैसे यहाँ पे एंगल का मल्टीप्लिकेशन है बट किसके साथ है, मीटर के साथ, ठीक है ना, तो अदर यूनिट के साथ अगर मल्टीप्लिकेशन डिवीजन ऐसे कुछ है तो फिर आपको कंपलसरी रेडियन में रखना पड़ेगा। ओके, क्यों? क्योंकि रेडियन है वो ऐसा यूनिट ऑफ प्लेन एंगल है, ठीक है ना। सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज़ में दो थी, plane angle and solid angle, उसमें से ये है एंगल जो हम बोल रहे हैं वो प्लेन एंगल है, ठीक है, तो उसका यूनिट रहेगा रेडियन। तो जब भी न्यूमेरिकल में आपको एंगल दिया जाए तो अगर डिग्री में है तो सबसे पहले उसको कन्वर्ट करो रेडियन में, और रेडियन में कैसे कन्वर्ट करना है वो हम आगे सीख लेते हैं, ठीक है। ओके, तो आगे बढ़ते हैं, रेंज ऑफ लेंथ। लेंथ की रेंज क्या होगी फिजिक्स में? तो फिजिक्स में आप स्टार्ट करोगे ten to power minus fourteen metre which is the size of nucleus to ten to power plus twenty six metre which is the length, length of observable universe. मतलब आपकी डील फिजिक्स में minus ten to power minus fourteen metre से स्टार्ट करके ten to power plus twenty six metre तक होगी। तो ये टोटल रेंज कितनी हो गई, ten to power forty metre जितनी। ओके, तो इतनी बड़ी रेंज है तो उसमें हर एक मेजरमेंट्स को डिस्क्राइब कर डिस्क्राइब करना उतना इजी नहीं रहता, इसलिए हमने बनाए स्पेशल यूनिट्स ऑफ लेंथ, जैसे कि fermi, one fermi equal to ten to power minus fifteen metre. देखो अगर मैं ये सिर्फ मीटर में दिखाता तो zero point zero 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 बहुत सारे टाइम्स ज़ीरो लिखने के बाद वन आता, ठीक है ना। अब इतना छोटा यूनिट है तो हम इजीली डिस्क्राइब नहीं कर सकते, इसलिए ये पूरा है उसको हमने नाम दे दिया वन फर्मी, ठीक है ना। तो स्पेशल यूनिट्स है तो काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे डिस्क्राइब करने में मेजरमेंट्स को। तो वन फर्मी आपको याद रखना है ten to power minus fifteen metre. Angstrom देखो one angstrom equal to ten to power minus ten metre. उसके बाद है ये दोनों स्मॉल मेजरमेंट्स के लिए था, अभी लार्ज स्केल पे आते हैं। एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, अब एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट की डेफिनेशन क्या है देखो, average distance of the sun from the earth is called one astronomical unit. अब एवरेज डिस्टेंस क्यों लिया, क्योंकि सपोज यहाँ पे सन है तो अर्थ कुछ इस तरह रोटेट करती है ऐसे शेप में, इलिप्टिकल शेप में, तो जो सन से अर्थ का डिस्टेंस है वो कंटिन्यूसली चेंज होता रहता है, ठीक है। तो ये सभी डिस्टेंसेस है उसकी एवरेज निकाली है और वो एवरेज डिस्टेंस को हम क्या बोलते हैं, एवरेज डिस्टेंस को बोलते हैं एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। अब उसकी वैल्यू क्या है वो देखते हैं। One astronomical unit equal to one point four nine six into ten to power eleven metre, okay. उसके बाद आते हैं लाइट ईयर। लाइट ईयर की डेफिनेशन देखो, distance travelled by light in one second, sorry यहाँ पे आएगा one year, distance travelled by light in one year is called one light year, okay. Distance travelled by light in one year is called one light year, okay. और वो भी किसमें, वैक्यूम में, खास याद रखना है, हाँ, ये जो डिस्टेंस ट्रैवल्ड है वो वैक्यूम में रहेगा। अब सोचो जो लाइट एक सेकेंड में three lakh kilometre distance travel करती है वो पूरे एक साल में कितना डिस्टेंस ट्रैवल करेगी, तो इतना बड़ा डिस्टेंस है उसको हम बोलेंगे वन लाइट ईयर। अब वन लाइट ईयर की वैल्यू क्या है देखो, one light year equal to nine point four six into ten to power fifteen metre. उसके बाद आते हैं पारसेक, ठीक है ना। तो पारसेक है उसकी डेफिनेशन पढ़ो। अब parsec is the distance at which one astronomical unit, मतलब हमारा जो पहला डिस्टेंस है यहाँ पे ये, A parsec is the distance at which one astronomical unit will subtend an angle of exactly one second of arc.
ओके, तो वन पारसेक रहेगा three point zero eight into ten to power sixteen metre. Okay, तो शायद हो सकता है कि आपको ये फोर्थ एंड फिफ्थ मेजरमेंट है वो समझ में ठीक से नहीं आया होगा, तो हम यहाँ पे डिटेल में देख लेते हैं। देखो फर्स्ट फर्मी वो आपको याद रह जाएगा, one fermi equal to ten to power fifteen metre minus fifteen metre, one angstrom equal to ten to power minus ten metre याद रह जाएगा। एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट वो भी आपको याद रह जाएगा क्योंकि वो एवरेज डिस्टेंस बिटवीन क्या है, अर्थ एंड सन, और उसकी वैल्यू फिक्स है, वो मेजरमेंट बेस्ड है। तो वैल्यू कितनी है, one astronomical unit equal to one point four nine six into ten to power eleven metre. अब ये फोर्थ है लाइट ईयर, उसको अच्छे से समझते हैं यहाँ पे। ये जो फोर्थ टॉपिक था लाइट ईयर, एल वाई। चलो one light year equal to क्या है, तो डिस्टेंस, लाइट ईयर क्या है, एक टाइप का डिस्टेंस ही है, तो distance travelled by light, okay, in one year. तो आपको क्या करना पड़ेगा, distance equal to speed into time कर सकते हैं हम, क्योंकि speed equal to distance upon time. अब लाइट की स्पीड क्या है, three into ten to power eight metre per second. Time क्या है, वन ईयर, समझना। बट यहाँ पे हमने लिया है मीटर पर सेकेंड में, तो जो टाइम आएगा वो सेकेंड में होना चाहिए, तभी तो सेकेंड सेकेंड कन्वर्ट कैंसिल हो जाएंगे और हमें आंसर मिलेगा मीटर में। तब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, वन ईयर को हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा सेकेंड में। तो वन ईयर उसमें कितने डेज होते हैं, three sixty five point twenty five days. Point twenty five क्यों लिया, क्योंकि हर चार साल के बाद एक लीप ईयर आता है जिसमें ट्वेंटी नाइन फेब होती है, मतलब वन डे एक्स्ट्रा। अब चार साल के बाद आता है ना, तो वन डे एक्स्ट्रा ऐड करो चार साल में, तो हर एक साल को कितना मिला, ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव डे, तो वो मुझे एक साल में ऐड करना पड़ेगा। तो three sixty five point twenty five days on an average मान लेते हैं, इनटू अब वन डे में ट्वेंटी फोर आवर्स और वन आवर में three six zero zero second. अब ये सब मुझे यहाँ पे मल्टीप्लाई करना है, तो मैं अपने कैलकुलेटर में कर रहा हूँ three into three six five point two five into twenty four into three six zero zero. तो मेरा आंसर आया nine four six seven two eight zero zero. ये आप भी वेरीफाई कर सकते हो। Into ten to power eight ये आंसर मिला मुझे मीटर में। अगर मैं नाइन पॉइंट फोर सिक्स कर दूँ इंटू टेन टू पावर, समझना, अब पावर काउंट करते हैं, तो यहाँ पे मैं अगर पॉइंट रख रहा हूँ तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात नंबर है पीछे, तो टेन टू पावर सेवन तो वही हो गया, और एट यहाँ पे था, सेवन प्लस एट फिफ्टीन, तो मेरा आंसर आया nine point forty six into ten to power fifteen. और डिस्टेंस कितना मैंने लिया था, वन लाइट ईयर।
क्लियर? तो वो यहाँ पे हमने लिखा था nine point forty six into ten to power fifteen metre. Okay, ये फोर्थ हम समझ गए। अभी फिफ्थ समझते हैं। थोड़ा डिफिकल्ट है बट आप समझ जाओगे, ठीक है। पार्सेक क्या है? A parsec is the distance at which one astronomical unit will subtend an angle of exactly one second of arc. अब समझना है, इसका मैं डायग्राम ड्रॉ करता हूँ। यहाँ पे सपोज एक सेंटर है, सेंटर से कोई एक रेडियस की मैं अगर आर्क लगाऊँ तो जो ये आर्क लगी वो एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट की होनी चाहिए, और जो डिस्टेंस है वो पारसेक है, मतलब ऐसा डिस्टेंस जो वन सेकेंड के एंगल पे वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट जितनी आर्क लगाए, उसको हम क्या बोलते हैं? वन पारसेक। अब आप सोचोगे एंगल है वो सेकंड में कैसे, तो एंगल का मेजरमेंट अब तक आप पढ़े नहीं हो, तो यहाँ पे मैं एक बार डिस्कस कर लेता हूँ। Measurement of angle. Measurement of angle में देखो, हम एंगल को कुछ इस तरह मेज़र करते हैं। फर्स्ट डिग्री में, सपोज मैं लिखूँ वन डिग्री, सेकंड मिनट में वन, उसके बाद एक, एक बार डैश करूँ तो मिनट, और ये हो गया सेकंड। ये है डिग्री, ये है मिनट और ये है सेकंड। ओके, अब कन्वर्ट कैसे करें, तो one degree equal to sixty minute, जैसे हम टाइम मेजर करते हैं ना वैसे ही है। One degree equal to sixty minute, one minute equal to sixty second. तो अगर मैं वन डिग्री को डायरेक्ट सेकेंड में कन्वर्ट करूँ तो sixty minute into sixty second, मतलब three six zero zero second आएगा। सेम वे अगर मुझे एक सेकेंड को डिग्री में कन्वर्ट करना है तो, तो one upon three six zero zero degree हो जाएगा। तो ये आपको अभी थोड़ा बहुत समझ में आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं, हमें यहाँ पे डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो हम स्टार्ट करते हैं डिग्री टू रेडियन। तो वन डिग्री है उसको रेडियन में कैसे करोगे कन्वर्ट, तो one into pi upon one eighty कर दो, pi divide by one eighty कर दोगे तो क्या हो जाएगा, रेडियन में कन्वर्ट हो जाएगा। और अगर मैं उल्टा करूँ रेडियन टू डिग्री। तो one radian equal to one eighty divide by pi कर दो, one into one eighty divide by pi कर दो तो क्या बन जाएगा? डिग्री। ये आपको याद रखना है, डिग्री में से अगर रेडियन में कन्वर्ट करना है तो पाई बाई वन एटी से मल्टीप्लाई करना है, और रेडियन में से डिग्री में चेंज करना है तो वन एटी बाई पाई से मल्टीप्लाई करना है। क्लियर इतना? ओके, ये सब ध्यान में रखोगे तो यहाँ पे जो हम डिराइव कर रहे हैं वन पारसेक की वैल्यू वो आपको समझ में आ जाएगी। अब चलो डेरिवेशन पे चलते हैं। यहाँ पे मुझे क्या करना है, पारसेक फाइंड करना है। तो मेरे पास फॉर्मूला तो वही है, angle equal to arc upon radius. अब एंगल कितना है, वन सेकेंड, तो वन सेकेंड को कन्वर्ट कर देते हैं डिग्री में, तो one upon three six zero zero, और उसी को कन्वर्ट कर देते हैं रेडियन में, क्योंकि angle equal to arc upon four radius वाला फॉर्मूला मुझे यूज़ करना है, तो एंगल मेरे पास होना चाहिए रेडियन में। तो मैंने एंगल था सेकेंड में, उसको डिग्री में कन्वर्ट किया पहले थ्री सिक्स ज़ीरो ज़ीरो से डिवाइड करके, और पाई बाई वन एटी से मल्टीप्लाई करके उसको कन्वर्ट कर दिया रेडियन में। इक्वल टू आर्क कितनी है, one astronomical unit divide by radius कितना था, तो वन पारसेक। अब ये हुआ पाई की वैल्यू है three point fourteen, three six zero zero, one eighty. चलो वन ए यू क्या था हमारे पास, वन ए यू था one point four nine six into ten to power eleven, तो ये हो गया one point four nine six into ten to power eleven, और डिवाइड बाय वन पारसेक हमें फाइंड करना है। क्लियर? अगर मैं वन पारसेक अलग ले लूँ तो फिर क्या करना पड़ेगा, one point four nine six into ten to power eleven into three six zero zero into one eighty और डिवाइड बाय थ्री पॉइंट फोर्टीन। अब ये मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ अपने कैलकुलेटर में, one point four nine six into three six zero zero into one eighty divide by three point fourteen. ये मेरा आंसर आ रहा है three zero eight seven two eight point six six करके है, six six two four two zero, but उसको इग्नोर करते हैं पॉइंट में बाद की वैल्यू को, और into ten to power eleven metre. अब मैं अगर ये लिखना चाहूँ थ्री पॉइंट ज़ीरो एट तो इंटू टेन टू पावर कितना करना पड़ेगा, तो ये पॉइंट को मुझे इतना शिफ्ट कराना पड़ रहा है, one two three four five number, मतलब फाइव यहाँ पे पावर में ऐड होगा, तो कितना हुआ ten to power sixteen metre, मतलब मेरा वन पारसेक हुआ Three point zero eight into ten to power sixteen metre, जो कि यहाँ पे हमने लिखा था। One parsec equal to three point zero eight into ten to power sixteen metre, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ तक हमने मेजरमेंट ऑफ लेंथ पढ़ा। मेजरमेंट ऑफ लेंथ या डिस्टेंस के लिए हमने सबसे पहले पढ़ी parallax method. Clear? Parallax method पढ़ने के बाद हमने स्पेशल यूनिट्स पढ़े। स्पेशल यूनिट्स में जो भी रिलेशंस दिए हुए हैं वो सब आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट टाइम हम measurement of time, measurement of mass, ये सब थियरीज स्टार्ट कर देंगे और उसके बाद एक वीडियो न्यूमेरिकल का भी आ जाएगा। तो तब तक आपको जो भी आपने पढ़ा है उसकी एक नोट बना के रखनी है और जितने भी फॉर्मूलाज, जितने भी डेरिवेशंस, जितने भी रिलेशंस, सब कुछ आपको याद करके रखना है। क्लियर? जैसे मैंने यहाँ पे पढ़ाया डिग्री टू रेडियन कैसे कन्वर्ट करते हैं, रेडियन टू डिग्री, तो हो सके उतना आप ये फॉर्मूला की प्रैक्टिस करो, जितने भी आपको इसके रिलेटेड न्यूमेरिकल्स दिखे वो सॉल्व करने की ट्राई करो। Okay, thank you.